Hello students, welcome to Mohit Bansal classes. देखिए बच्चों, मेरे पास में मंडे से साउथ के स्टूडेंट्स का क्वेरी आ रही थी, क्वेश्चन आ रहे थे कि सर मंडे से साउथ के अंदर, और अगर मैं आपको बताऊं मोस्टली ज्यादातर कहां से बच्चों, ज्यादातर चेन्नई के अंदर से, ज्यादातर चेन्नई के अंदर रोड ब्लॉक है, पानी वाटर की प्रॉब्लम है, पूरा एक तरह से हर जगह पर पानी पानी है। तो उसकी वजह से साउथ वाले स्टूडेंट्स मुझे मंडे से ये क्वेरी पूछ रहे हैं कि सर क्या इसकी वजह से हमारे एग्जाम के ऊपर, एग्जाम डेट के ऊपर अफेक्ट हो सकता है, क्योंकि अभी साउथ में चेन्नई में ये हालत है कि सर घर से बाहर निकलना हमारा पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, हम एग्जाम देने कैसे जाएंगे। मंडे से तो साउथ वाले स्टूडेंट्स मुझसे ये बात पूछ रहे थे, लेकिन बच्चों कल राजस्थान के अंदर, कल राजस्थान के अंदर एक और हादसा, एक और घटना हो गई। करनी सेना के जो चीफ थे, जो हेड थे, उनको, उनकी हत्या कर दी गई, उनको गोली मार दी गई, और उसकी वजह से अब राजस्थान के अंदर बहुत ज्यादा हंगामा हो चुका है और लड़ाई होने की, थोड़ा बहुत दंगे होने की आशंका जताई जा रही है, जिसकी वजह से राजस्थान के ज्यादातर शहर बंद है। आप देखोगे तो राजस्थान की जो आपकी कैपिटल है जयपुर, वहां पर पूरा मार्केट बंद कर दिया है। और ऐसा सुनने में आया है, ऐसा देखने में आया है कि 30-30, 40-40 किलोमीटर तक लंबे जाम हैं, मतलब पूरा ब्लॉक कर दिया गया है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने बहुत सारी आर्मी गाड़ियों के थ्रू राजस्थान के अंदर भेजी है। तो अब स्टूडेंट्स ये पूछ रहे हैं कि क्या सर ये जो इतने दो इंसिडेंट हुए हैं इतने बड़े, क्योंकि राजस्थान के अंदर CMA के बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, जयपुर के अंदर बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, राजस्थान के बाकी सिटीज के अंदर बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, और साउथ के अंदर ये जो प्रॉब्लम चल रही है, क्या इसकी वजह से हमारे एग्जाम जो कि टेंथ ऑफ दिसंबर से स्टार्ट होने वाले हैं, क्या उन पर कोई फर्क पड़ सकता है? देखो बच्चों, अभी ऑफिशियली कुछ भी नहीं बोला जा सकता जब तक CMA इंस्टीट्यूट ऑफिशियली कुछ नोटिफिकेशन ना दे दे तक हम आपको कोई जवाब नहीं दे पाएंगे। एटलीस्ट मैं आपको कुछ भी जवाब नहीं दे पाऊंगा जब तक कि कोई करेक्ट ऑफिशियल न्यूज ना आ जाए। हालांकि अगर मैं अपने सोचने पर बताऊं तो देखिए, क्योंकि करनी, जयपुर के अंदर करनी सेना का काफी वर्चस्व है, थोड़ा दबदबा, अच्छा खासा दबदबा है, और उनके चीफ को अगर गोली पड़ी है, उसकी हत-, उनकी हत्या की गई है, तो उसकी वजह से काफी टेंस्ड माहौल रहने का डर है। और दंगे फसाद भी हो सकते हैं, इसमें कोई ऐसी वो नहीं है कि भैया नहीं होगा, शक कोई नहीं है, दंगे फसाद हो सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट इस बात को बहुत ही सीरियस ले रही है और अभी राजस्थान स्टेट के अंदर कोई गवर्नमेंट नहीं है, बीजेपी जीत गई है लेकिन अभी तक कोई सीएम शपथ नहीं ली है, ओथ नहीं ली है। अभी प्रेजेंट में ये देखा जाए तो गवर्नमेंट कुछ भी नहीं है राजस्थान के अंदर, सेंट्रल कंट्रोल करता हुआ चल रहा है और सेंट्रल गवर्नमेंट दिल्ली में बैठकर कितना उसको कंट्रोल कर पाएगा ये अभी क्लियरली बोल नहीं सकते हैं। तो उसकी वजह से शायद, हालांकि मैं इस बात को ऐसा कोई तवज्जो नहीं दे रहा हूं या फिर मैं आप लोगों के माइंड में ऐसा कोई र्यूमर नहीं डालना चाहता हूं, पर क्योंकि स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा पूछ रहे हैं, लगातार पूछ रहे हैं, मंडे से तो साउथ वाले पूछ रहे थे, कल से अब जयपुर राजस्थान वाले बच्चे पूछ रहे हैं, उसके लिए बता रहा हूं, जब तक CMA इंस्टीट्यूट कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन पास नहीं कर देता तब तो हम ये मानकर चल रहे हैं कि एग्जाम 10 दिसंबर से ही होंगे। हाँ, अगर CMA इंस्टीट्यूट कल को कोई नोटिफिकेशन पास कर देगा तो फिर बात के बाद पता चलेगी, अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर गवर्नमेंट इस पर पूरा कंट्रोल ले लेती है, अभी भी देखो तीन दिन बचे हुए हैं, आज छह तारीख है, सात आठ एंड नौ, सेवन एट एंड नाइन, ये तीन तीन, तीन दिन बचे हुए हैं। अगर इसमें गवर्नमेंट कंट्रोल ले लेती है तो तो मुझे ऐसा लगता है कि दस तारीख से एग्जाम होने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। पर अगर गवर्नमेंट इसका कंट्रोल नहीं ले पाई और अगर हाथ से निकल गई गवर्नमेंट के ये बात और दंगा फसाद होने की स्थिति आ गई, क्योंकि राजस्थान में जयपुर में स्कूल बंद कर दिए गए हैं, कल राजस्थान बंद हो रहा है, बहुत सारी जो सिटीज है राजस्थान की जहां पर ज्यादातर राजपूत लोग रहते हैं या करनी सेना के मेंबर्स रहते हैं, वहां पर ज्यादातर चीजें बंद बताई जा रही हैं और दंगे फसाद होने की गुंजाइश है थोड़ी बहुत, है ना। तो अभी तक CMA ने कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं दिया है, अभी कुछ नहीं बोला जा सकता। इसलिए स्टूडेंट्स आप अपना हंड्रेड परसेंट फोकस अपनी स्टडीज पे रखो और ये मानकर चलो कि एग्जाम दस तारीख को ही होंगे। हाँ, लेकिन अगर CMA इंस्टीट्यूट कोई नोटिफिकेशन पास करेगा तो वो हम आपको इंटीमेट कर देंगे। आप उसके लिए देखो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे TELEGRAM और ऐप का लिंक दिया हुआ है, आप उसे जरूर ज्वाइन कर लें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें, ताकि अगर कोई स्टूडेंट साउथ में चेन्नई साइड में रहता है या राजस्थान में है तो कम से कम उसको भी ये बात पता लग सके। चलिए बच्चों, ये वीडियो इसीलिए बनाई थी क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के क्वेरीज आ रही थी, क्वेश्चन आ रहे थे। मिलते हैं बच्चों हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। टिल then take care बच्चों, थैंक यू.